जय हिंद दोस्तों, मैं हूं Rakesh foji. दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं assam rifle की जो नई vacancy है टेक्निकल tradesman की, इसके अंदर किसी बच्चे का सिलेक्शन हो जाता है tradesman से, तो जो जवान tradesman से सेलेक्ट होते हैं उनको अपनी ट्रेड बदली करने के लिए क्या प्रोसेस है, इसके अलावा tradesman से GD में जाने के लिए क्या प्रोसेस है, tradesman से GD में जा सकते कि नहीं जा सकते हैं, एलडीसी एग्ज़ाम और प्रमोशन, इसके संबंध में आपको पूरी जानकारी मिलने वाली है। अगर आप चैनल पे पहली बार आए हैं, चैनल को subscribe ज़रूर कर लीजिएगा और वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो एक लाइक ज़रूर कर लेना। तो दोस्तों, assam rifle के अंदर हम बात करें tradesman से GD में कन्वर्ट होने की पहले बात करें तो पुराने टाइम में क्या होता था कि जैसे assam rifle है या जितनी भी सेंट्रल आर्म्ड पुलिस force है, बीएसएफ, सीआरपीएफ, आईटीबीपी, एसएसबी, सभी force के अंदर जो जवान tradesman से भर्ती होते थे उनको GD में कन्वर्ट होने के लिए प्रोसेस होता था। लेकिन अभी वर्तमान में सिर्फ बीएसएफ को छोड़ दी जाए तो किसी भी force के अंदर ऐसा भी कोई रूल नहीं है कि आप tradesman से GD में कन्वर्ट हों। लेकिन assam rifle के अंदर अगर आप tradesman से भर्ती हो जाते हैं और आप GD में कन्वर्ट होना चाहते हैं तो आप ऑन ड्यूटी रहते हुए जैसे एक कोई एलडीसी एग्ज़ाम की तरह या कोई भी ऐसी प्रोसेस से आप नहीं बन सकते हैं। अगर आपको tradesman की जॉब अच्छी नहीं लग रही है और आप GD में जाना चाहते हैं तो उसके लिए प्रोसेस ये होता है कि जैसे assam rifle की कोई भी रैली आती है जिसमें GD की vacancy है या चाहे ओपन किसी भी भर्ती आती है, जैसे किसी अदर ट्रेड की आ गई या कोई टेक्निकल ट्रेड की आ गई, havaldar clerk की आ गई, और आप चाहते हैं कि मुझे उस ट्रेडिंग उस मतलब उस ट्रेड में जाना है या GD में जाना है, havaldar clerk बनना है, कोई भी post पे आपको जाना है और उसके लिए आप एलिजिबल हैं, तो उसके लिए आपको सबसे पहले तो अपने डिपार्टमेंट से एनओसी लेनी पड़ती है कि मुझे भाई इसमें havaldar clerk की जो रैली भर्ती है इसके अंदर मुझे पार्टिसिपेट करना है और मुझे havaldar clerk बनना है। तो उसमें आपको जब एनओसी मिल जाती है तो उसमें आपको पूरी प्रोसेस जैसे एक नया बच्चा करता है जो पहली बार फॉर्म अप्लाई कर रहा है, सेम आपको पूरी प्रोसेस कंप्लीट करनी पड़ेगी। आप tradesman से भर्ती हैं, इसका कोई ये नहीं है कि आपने सिर्फ एक एग्जाम दिया आप havaldar clerk बन गए या GD में चले गए। उसके लिए आपको स्टार्टिंग से लेके जैसे एक नया फॉर्म अप्लाई करते पूरी प्रोसेस करनी पड़ती है, तभी आप अपनी ट्रेड बदली करना या आप अगर अदर ट्रेड में या GD में जाना चाहते हैं जा सकते हैं। बशर्ते आपको फ़ायदा ये मिलता है कि आप जब सारी प्रोसेस करके दोबारा से अगर मान लो आपको सेलेक्ट हो जाते हैं GD में या किसी भी havaldar clerk पे या किसी भी टेक्निकल post पे, तो फिर आपको फ़ायदा ये रहता है कि आपको एनओसी अगर आपने ले रखी है तो आपको जो बेसिक ट्रेनिंग जो होती है वो आपको नहीं करनी पड़ती है, क्योंकि बेसिक ट्रेनिंग आपने जिस ट्रेड पे भर्ती है उस टाइम पे रहते बेसिक ट्रेनिंग आपने कर ली थी, तो अगर आपने एनओसी वगैरह ले रखी है तो आपकी बेसिक ट्रेनिंग माफ़ हो जाती है और उसका कोई इतना फ़ायदा नहीं मिलता है कि आपको पूरी प्रोसेस में और किसी प्रकार की आपको छूट नहीं मिलती है। एक जो जितने भी होते हैं सबके साथ में आपको कंपटीशन लड़ना पड़ता है, पूरी प्रोसेस आपको करनी पड़ती है। तो यही एक प्रोसेस है। आपको अगर ट्रेड अगर बदली ट्रेड बदली करना चाहें तो आप GD में जाना चाहें या फिर आप अलग post पे जो टेक्निकल post है, havaldar clerk post है, किसी भी post पे आप जाना चाहें तो यही एक प्रोसेस है, इसी प्रोसेस के थ्रू आप जा सकते हैं। लेकिन आप ये सोचें कि भाई कन्वर्ट कर लूँ मैं tradesman se GD में, कोई एलडीसी एग्ज़ाम दे के या मैं जितनी मेरी सर्विस का टाइम हो जाए, कोई एक एग्ज़ाम लगे और मैं GD में कन्वर्ट हो जाऊँ, तो ऐसा कोई प्रोसेस assam rifle के अंदर नहीं है। तो इसका आपको शुरू से स्टार्टिंग से पूरी प्रोसेस करनी पड़ेगी, तभी ये संभव हो पाएगा। तो यही थी छोटी सी जानकारी दोस्तों। अगर ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को subscribe जरूर कर देना। जय हिंद।